उतरप्रदेश के बिजनौर में गेहू की ठेसिंग से निकलने वाली धूल के कर लोगों की सेहत के लिए मुसीबत का सबब बनती जा रही है और यही वज़ा है कि अब अस्पतालों में दिन पे दिन मरीजों की तादाद भी बढ़ती जा रही है सरकारी डॉक्टरों के मुताबिक अस्पतालों में खासी गले में खरास के मरीजों में इजाफ़ा हो रहा है और इसके रोग थाम के लिए मुह पर नाकाब लगाना बहुत जरूरी हो गया है तभी जहरीली हवा से बचा जा सकता है किस तरह की दूल कया है यह यह गया है जो चल रही है इसए नजला हांot जानी भी मारी हो रही है देखे इस जो गयों के हमारी frile में दूल फिरश्ट उडती है है इससे सांस के नली में सोजंभी बहु सकती यह ईससान से सांस के पर प्रसानिया हो सकती है जैसे bronchitis, जनका उसकती है, और इसमगें प्रक्षक होसकती है, उसकी है नंका में स्नका सिंटम हो सकती है टक्राइब करूपकिए सुखिखची में स्काइब कर दीजगा अगर सांपरक में इस धूले के, इसमम्द करते हैं, and the कंसे इब सेब सेब दोसे के